Hello everyone, my name is Abhay Singh. मैं अभी फाइनल ईयर में हूँ, एट्थ सेमेस्टर में। I have secured all India rank 191 in GATE 2021 mechanical engineering. So मैं uh, अभी आपको अपनी preparation strategy बताऊंगा। uh, मैंने कैसे कैसे प्रिपेयर किए सब्जेक्ट्स, मैं सबको आपको हर चीज़ डिटेल में बताऊंगा और मैंने क्या गलतियां की और क्या मैं कर सकता था और जैसे कि मेरी रैंक और इम्प्रूव होती। सो, मैं बारी बारी से हर चीज़ पे आऊँगा। सो, स्टार्ट करते हैं एकदम स्टार्टिंग से। मैंने कब स्टार्ट की preparation? सो, मैंने अपनी preparation स्टार्ट की थी जब लॉकडाउन हुआ था लास्ट ईयर, मतलब कि अप्रैल में। मैंने मार्च के लास्ट वीक में अपनी strategy बनाई थी और अप्रैल में मैंने पढ़ना स्टार्ट कर दिया था। मतलब मैं पढ़, मैंने डिसाइड तो पहले ही किया था कि सेकेंड ईयर में ही मैंने डिसाइड कर लिया था कि मुझे GATE के लिए तैयारी करनी है, लेकिन उस टाइम पे कुछ preparation खास हो नहीं रही थी। सीरियस preparation मेरी लास्ट अप्रैल मतलब अप्रैल 2020 से ही स्टार्ट हुई है। हाँ, तो मैं एक self स्टडी स्टूडेंट था, तो सबसे पहले मुझे सोर्सेज देखने थे GATE preparation के लिए। तो मैंने कम्प्लीटली फॉलो किया Deewane E S C in GATE channel को अपनी GATE preparation के लिए। अब मैं बताता हूँ कि मैंने कैसे सब्जेक्ट्स को कंप्लीट किए, मतलब क्या प्रोसीजर रहता था मेरा। तो मान लीजिए सबसे पहले मैंने थ्योरी ऑफ मशीन्स उठाया। तो थ्योरी ऑफ मशीन्स में सबसे पहले मैंने क्या किया, एक रजिस्टर लिया नया और उसमें मैंने आ, मैं क्योंकि मैं Deewane E S C in GATE channel follow कर रहा था तो अपने कन्वीनियंट के हिसाब से मैं उसमें लेक्चर्स देखता था, अपने नोट्स बनाता था खुद से। आ, एक चीज़ यहाँ पर इम्पोर्टेंट है कि नोट्स आप खुद से बनाइए, ऐसा मत करिए कि आपको कहीं रिटर्न नोट्स मिल जा रहे हैं, प्रिंटेड नोट्स मिल जा रहे हैं तो उसी को आपने फॉलो करने लग गए, उसी से पढ़ने लग गए। ऐसा मत करिए, आपके पास इनफ टाइम है तो आप आराम से अपने नोट्स बनाइए पूरे। तो आ, मैंने क्या किया, E S C Deewane in GATE से मैंने ये थ्योरी ऑफ मशीन्स के लेक्चर्स देखना चालू किए और उससे अपने नोट्स बना लिए। सबसे पहला काम ये था मेरा। उसके बाद अब करना था क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। तो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए आपको इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है, सीधे सीधे बस एक चीज़ फॉलो करिए, previous year questions. Previous year questions बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो वो कॉन्फिडेंस भी देते हैं आपको और आपकी एक्यूरेसी और थिंकिंग कैपेबिलिटी को भी इंक्रीज़ करते हैं। तो मैंने बस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किया। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कौन कौन से?
तो मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किए थे GATE के और ई एस ई मेंस के। तो आप इतना कर लेंगे तो मेरे ख्याल से आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ, आप समझ भी जाएँगे, आपकी प्रैक्टिस भी अच्छे से हो जाएगी। तो मैंने तो मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किए। सबसे पहले मैंने नोट्स बनाया थ्योरी ऑफ मशीन का, जो भी आपके पास लेक्चर्स अवेलेबल है उससे मैंने Deewane E S C GATE channel से बनाया था और फिर मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लिए। जब आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हो जाएं ई एस ई मेंस और GATE के, तो फिर नेक्स्ट स्टेप होगा आपको शॉर्ट नोट्स बनाना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लास्ट के एक दो महीने में ये शॉर्ट नोट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। जिसने ये शॉर्ट नोट्स बनाए होंगे वो उसको डेफिनेटली एक एक्स्ट्रा एडवांटेज रहेगा। तो उसके बाद जब मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लिए, फिर मैंने क्या किया, शॉर्ट नोट्स उसके बनाए। और शॉर्ट नोट्स इस तरीके से बनाना कि आपके जितने भी मेन नोट्स हैं, लाइक मान लीजिए हंड्रेड पेजेस का मेन नोट्स है, तो तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम उसका टेन परसेंट रहना चाहिए शॉर्ट नोट्स में। लाइक हंड्रेड पेजेस के मेन नोट्स हैं तो only ten pages, short notes के लिए सिर्फ टेन पेज होने चाहिए। और आपको शॉर्ट नोट्स में लिखना क्या है वो आपको खुद ही धीरे धीरे समझ में आ जाएगा, लेकिन मैं एक ओवरव्यू दे देता हूँ आपको क्या लिखना होता है शॉर्ट नोट्स में। तो शॉर्ट नोट्स में आपको देखना होता है कि एक तो इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट या इम्पॉर्टेंट फार्मूला मैं बोलूँगा, क्योंकि GATE एक न्यूमेरिकल पेपर है, उसमें थ्योरी नहीं आती है, ऑलमोस्ट नहीं आती है। तो उसमें मेन होता है आपका फॉर्मूला। तो जो जो फॉर्मूले बहुत बार यूज़ हो रहे हैं, क्योंकि आपने प्रीवियस ईयर ऑलरेडी लगा लिया है उस सब्जेक्ट का, तो आपको पता है कि ये फॉर्मूला बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है, तो आ, उस फॉर्मूले को आप नोट कर सकते हैं। दूसरी चीज़, जो फॉर्मूले आपको याद नहीं आ रहे हैं, लाइक जब आप लगा रहे होंगे प्रीवियस क्वेश्चन, तो आ, कोई ऐसा फॉर्मूला होगा या कोई ऐसा कॉन्सेप्ट होगा जो आपको नहीं याद आ रहा है, मतलब कि बार बार आपको नोट्स खोल के देखना पड़ रहा है, तो चांसेस हैं कि वो आपको आगे भी आप भूल जाएंगे उसे। तो वो चीज़ आपको नोट करनी है अपने शॉर्ट नोट्स में। और I think इतना इनफ होगा शॉर्ट नोट्स के लिए। और ये शॉर्ट नोट्स आपको लास्ट में बहुत ही काम आने वाले हैं। तो जब ये चार, ये तीन चीज़ें, मतलब कि सबसे पहले मेन नोट्स बनाना, जो भी आपका सोर्सेज अवेलेबल है उससे खुद के नोट्स बनाना, और फिर दूसरी चीज़ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करना, और तीसरी चीज़ है आपके शॉर्ट नोट्स बनाना। जब ये तीन चीज़ें आपकी हो जाएंगी तो आपका एक जो सब्जेक्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा।
तो इस तरीके से आपका एक सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएगा लाइक थ्योरी ऑफ मशीन्स। अब उसके बाद आप दूसरा सब्जेक्ट उठा सकते हैं या या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप दो सब्जेक्ट पैरेलल में चलाइए। अब वो दो सब्जेक्ट कौन से चूज़ करने हैं वो आप पे डिपेंड करता है। जनरली आप ये करिए तो ये प्रेफर रहेगा कि एक ऐसा सब्जेक्ट ले लीजिए जिसमें आपको काफ़ी इंटरेस्ट है और दूसरा ले लीजिए जो आपको इतना इंटरेस्टिंग नहीं लगता है। तो उन दोनों को साथ में चलाइए और इस तरीके से आप सारे सब्जेक्ट्स कंप्लीट कर लीजिए अपने। अब वो कब तक कंप्लीट करना है? ट्राई करिए कि अगस्त, मैक्सिमम अगस्त तक कंप्लीट हो जाए। हालाँकि मेरे केस में वो थोड़ा लंबा खिंच गया था और अक्टूबर पहुँच गया था। पर आप ट्राई करिए, अगर आप कॉलेज स्टूडेंट नहीं हैं, लाइक आप ड्रॉप ड्रॉप आउट हैं और self स्टडी कर रहे हैं, तो आप तो ट्राई करिए कि अगस्त तक ही कंप्लीट हो जाए। ठीक है, अगर कॉलेज स्टूडेंट हैं तो आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से देख लीजिए, लेकिन सितंबर तक तो कर ही लीजिए कंप्लीट। तो इतना करने के बाद जब आपका एक बार सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद एक बहुत ही इम्पोर्टेंट फेज़ आता है, वो होता है रिवीजन और टेस्ट सीरीज़ का। हाँ, तो जैसा मैंने आपको बताया कि आ, मेरा सारे सब्जेक्ट कंप्लीट हुए थे अक्टूबर एंड तक। आ, उसके बाद मेरा थोड़ा कॉलेज का सीन था, मतलब क्विजेस वगैरह हो रहे थे और फिर एंड सेमेस्टर एग्जामिनेशन था, प्रैक्टिकल्स थे और प्रोजेक्ट का हमें करना था, प्रेजेंटेशन वगैरह बनाना था, रिपोर्ट बनाना था। तो उस चक्कर में मेरा एक डेढ़ महीना चला गया था, नेक्स्ट एक डेढ़ महीना चला गया था। और फिर मैं वापस preparation में आया था ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर के बाद। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर को मेरा लास्ट एंड सेमेस्टर पेपर था। तो अब मेरे पास टाइम था almost I can say one and half month. तो उस हिसाब से मुझे अपनी preparation strategy बनानी थी और आ, उस टाइम तक मेरी इतनी अच्छी preparation नहीं हुई थी, मतलब जितना मैं सोच रहा था उतना ट्रैक पे नहीं था मैं। तो मुझे डू और डाई वाली सिचुएशन हो गई थी, अब मुझे करना ही करना है। तो उसके बाद मैंने strategy अपनी फिर से बनाई। हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको टाइम टाइम पर अपने आप का असेसमेंट करना होता है, करना चाहिए कि आप अभी सही ट्रैक पे जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं। अगर नहीं जा रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं, उसमें क्या अपनी strategy में चेंजेस ला सकते हैं जैसे कि आप वापस ट्रैक पे आ जाएं। तो मैंने अपना असेसमेंट किया और मैंने अपने लास्ट के फिफ्टी डेज़ की strategy बनाई। तो अब उस अब मेरा क्या था कि कोर्स तो कंप्लीट हो गया था मेरा, नोट्स बन गए थे, शॉर्ट नोट्स बन गए थे, प्रीवियस क्वेश्चन मैंने कर लिए थे। अब बारी आती है रिवीजन और टेस्ट सीरीज़ की।
हाँ तो आ, फिर मैंने अपना पहला टेस्ट दिया और मेरे इतने अच्छे नंबर नहीं आए जितने मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। लाइक फिफ्टीज़ की लाइन में आए थे नंबर। तो उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि मैं एक बार जल्दी से अपना रिवीजन कर लेता हूँ फिर से, क्योंकि मुझे उस टेस्ट में रियलाइज़ हुआ कि मुझे बहुत सारी चीज़ें मैं भूल गया हूँ, मुझे याद ही नहीं आ रही थी चीज़ें, फॉर्मूले याद नहीं आ रहे थे मुझे। तो मैंने क्या डिसाइड किया कि एक बार मैं दस पंद्रह दिन देता हूँ, रिवीजन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं फिर से टेस्ट सीरीज़ पे आ जाऊँगा। तो ट्वेंटी फोर दिसंबर से लेकर अबाउट सेवेंथ ऑफ जनवरी तक मैंने फिर से रिवीजन किया और मैंने रिवीजन अपने शॉर्ट नोट से किया इस बार। तो रिवीजन मैंने अपने शॉर्ट नोट से किया और सेवेंथ ऑफ जनवरी को मैंने अपना फिर अगला फुल टेस्ट दिया। अब मैं सब्जेक्ट वाइज टेस्ट नहीं दे सकता था इस टाइम पे, क्योंकि ऑलमोस्ट बस एक ही महीना बच रहा था, almost thirty five thirty six days बाकी थे exam को। तो सब्जेक्ट वाइज टेस्ट देना इतना फीजिबल नहीं था। तो मैंने डायरेक्टली फुल लेंथ टेस्ट देना स्टार्ट किया और मैंने डिसाइड किया कि मैं हर दिन एक फुल लेंथ टेस्ट दूँगा। तो आ, मैं बताऊँ सही में तो मैंने सेवेंथ को सेवन जनवरी को अपना पहला फुल लेंथ टेस्ट दिया, उसमें भी मेरे फिफ्टी सेवन नंबर आए थे। उसके बाद मैंने इम्प्रूव करना स्टार्ट किया, इम्प्रूव करना इम्प्रूव होता गया, इम्प्रूव होता गया, इम्प्रूव होता गया और मैंने जो लास्ट टेस्ट दिया था उसमें मेरे एटी फोर नंबर आए थे। तो अब ये इतना इम्प्रूवमेंट सिर्फ थर्टी डेज़ में कैसे हुआ वो देखते हैं। तो टेस्ट सीरीज़ में एक मैं मेरे दिन मेरे एक दिन का रूटीन मैं बताता हूँ, उससे आपसे आपको समझ में आएगा मैं क्या करता था। जैसे कि सेवेंथ ऑफ जनवरी से लेकर पेपर के डे तक मैं क्या करता था, सबसे पहले सुबह उठता था, नाश्ता वास्ता करता था, उसके बाद मैं टेस्ट देने बैठ जाता था सुबह अराउंड नाइन या फिर टेन ए एम तक, मतलब कि वन और ट्वेल्व और वन पी एम तक मेरा टेस्ट चलेगा। उसके बाद मैं खाना खाता था और उसके बाद मैं एनालिसिस करता था। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप एनालिसिस कैसे करते हैं अपनी टेस्ट की। तो एनालिसिस के लिए मैंने एक, अपना एक सेपरेट रजिस्टर बना रखा था एनालिसिस के लिए, और उसमें मैं अपनी गलतियाँ नोट करता था या फिर वो कॉन्सेप्ट नोट करता था जो मुझे उस टाइम पे नहीं याद आ रहे थे या फिर कोई नया चीज़ मुझे मिला तो वो मैंने उस रजिस्टर में अपना नोट कर लिया। तो वो नोट करने के बाद मैं क्या करता था कि आ, मैंने नोट कर लिए और जब अगला टेस्ट मैं देने जाता था अगले दिन, क्योंकि मैं रोज़ टेस्ट दे रहा था, रोज़ एक एफ एल टी में दे रहा था, एक रोज़ एक फुल लेंथ टेस्ट में दे रहा था, तो अगले दिन टेस्ट देने से पहले मैंने वही जो गलतियाँ मैंने की थी वो मैं एक बार रीड मार लेता था और देखता था कि ये गलती मुझे अब अगले टेस्ट में नहीं करनी है। तो इस तरीके से मेरा दिन का शेड्यूल रहता था कि सबसे पहले सुबह तो मैंने टेस्ट दिया, दिन में मैंने एनालिसिस किया और फिर शाम में मैं रिवीजन करता था। जो और एक तरीके से रिवीजन और टेस्ट सीरीज मेरी पैरेलली और इंडिपेंडेंटली चल रही थी।
तो ये मेरा शेड्यूल रहता था और धीरे धीरे मेरे टेस्ट में मार्क्स इंप्रूव भी हो रहे थे। हालाँकि एक टाइम पे मैं सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट पे अटक गया था। चार पाँच टेस्ट के लिए मैं अटक गया था। उसके बाद लेकिन फिर से इम्प्रूव होना स्टार्ट किया स्टार्ट किया स्टार्ट किया और फाइनली मेरे GATE में eighty one point one eight marks आ गए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेज होता है preparation में। ये जो टेस्ट सीरीज़ वाला स्टेज होता है। यहाँ पर क्योंकि इससे पहले तक लगभग सब लोग बराबर ही होते हैं कॉन्सेप्ट सबको आ गए होते हैं। डिफरेंस जो क्रिएट करता है वो आपकी एक्यूरेसी क्रिएट करती है डिफरेंस और वो डिसाइड होती है आपने कितने टेस्ट अटेम्प्ट किए हैं। हाँ एक और चीज़ है जो I think person to person depend करती है, लेकिन हो सकता है काफ़ी लोग को लगे कि उनकी इतनी प्रैक्टिस नहीं हुई है, जैसे मैंने किया था कि सिर्फ प्रीवियस क्वेश्चंस किए थे ई एस सी के ई एस सी मेंस के और GATE के। तो हो सकता है इसमें लोगों को लगे कि उनकी इतनी प्रैक्टिस नहीं हुई है तो वो और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस कर लीजिए मतलब काफ़ी सारी आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस मिल जाएँगे वर्क बुक्स होती हैं डिफरेंट coaching इंस्टीट्यूट की online भी मिल जाएँगे वो वर्क बुक का पीडीएफ तो आप वहाँ से वो प्रैक्टिस कर सकते हैं क्वेश्चंस। तो वो आ, मतलब कि आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से अपने हिसाब से थोड़ा preparation जो strategy है उसको बनाइए, एकदम किसी दूसरे का कॉपी मत करिए। अब यहाँ पर एक और चीज़ है जो मैंने की थी और उसने बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट डाला मेरी preparation पे। वो थी ये चीज़ कि जब मैं अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर रहा था GATE के, तो मैंने 2020 और 2019 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने सॉल्व नहीं किए थे। एक मैंने देखे भी नहीं थे, इनफैक्ट वो क्वेश्चंस पढ़े भी नहीं थे। वो मैंने इसलिए किया था क्योंकि मैं चाह रहा था मैं 2020 और 2019 दोनों के मतलब दो दो सेट मतलब टोटल चार पेपर, वो मैं full length test mock test की तरह दूँगा लास्ट में। और वो मैंने इसलिए डिसाइड किया अपनी preparation का एनालिसिस करने के लिए कि एक्चुअल में मेरी रैंक मैं कहाँ पर स्टैंड कर रहा हूँ एक्चुअल में, क्योंकि मैं फिर आसानी से कंपेयर कर सकता हूँ कि इस मार्क्स पे इतनी रैंक आई थी। और वो एक्चुअली मेरे उसने मेरा कॉन्फिडेंस भी बहुत बूस्टअप किया। लाइक like, मैंने जब टेस्ट दिया अपना टू थाउजेंड ट्वेंटी का अराउंड मैंने थर्टी ऑफ जनवरी को दिया था, थर्टी ऑफ जनवरी, तो uh, जो मेरे मार्क्स आए थे उस हिसाब से मेरी रैंक अराउंड हंड्रेड आ रही थी, तो उससे मेरा कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बूस्टअप हो गया। तो इस तो ये आप आप भी अप्लाई कर सकते हैं, आपको ये सही लगे, मतलब मैं तो रिकमेंड करूँगा ये करना ही चाहिए आपको भी ये ये चीज़ कि लास्ट के एक दो साल के आप प्रीवियस क्वेश्चन ना करें और उसको टेस्ट की तरह लास्ट में दे दें।
एक चीज़ ये भी थी कि लास्ट के एक महीने में आपको सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट नोट से ही रिवीजन करना है, क्योंकि आपको इतने टेस्ट दे देंगे ना तब तक आप कि आपको कोई कॉन्सेप्ट ऐसा नहीं रहेगा कि आपको याद नहीं आ रहा हो। बस दिक्कत क्या आएगी थोड़ी बहुत कि फॉर्मूले की दिक्कत आ रही है कि आपको ये फॉर्मूला याद नहीं आ रहा है, वो फॉर्मूला याद नहीं आ रहा है। वो भी वो भी स्टार्टिंग में आएगी, जब आप टेस्ट देना स्टार्ट करेंगे तब आएगी। धीरे धीरे वो प्रॉब्लम भी चली जाएगी। जब आप बहुत सारे टेस्ट अटेम्प्ट कर लेंगे तो आपके जो फॉर्मूले है वो आपकी टिप पे रहेंगे। अब मैं बात करता हूँ लास्ट के सेवन डेज़ की। तो लास्ट का सेवन डेज़ जो होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। उसमें लाइक naveen सर ने एक वीडियो डाला हुआ था, शायद आपने भी देखा होगा या आप देख लीजिएगा। उन्होंने बताया था कि आ, कैसे आपको लास्ट के सेवन डेज़ में प्रिपेयर करना है और उसमें आ, आपको क्या करना है कि सारे जो फॉर्मूले हैं वो आपको बिना देखे एक रजिस्टर या रफ कॉपी में नोट करने हैं, खुद से लिखने हैं। तो उस तरीके से आपको सारे के सारे फॉर्मूले आपके टिप पर होंगे और आपको जैसे कि टेस्ट सीरीज में क्या होता है कि आप मॉक टेस्ट दे रहे होंगे तो काफ़ी टाइम होता है कि आप कोई फॉर्मूला है तो आपको याद नहीं आ रहा है, उसे सोचने में काफ़ी टाइम लग जाता है, उस तरह से टाइम निकल जाता है। तो वो दिक्कत नहीं आएगी आपके जो रियल टेस्ट होगा उसमें। तो ये मेरी ओवरऑल preparation strategy या मेरी जर्नी थी। अब इसमें बहुत सारी गलतियाँ भी हुई जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। लाइक पहली गलती तो ये थी कि मैंने अपना जो कोर्स कंप्लीशन था वो मैंने अक्टूबर तक जाने दिया। वो आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम अगस्त तक ही रखना है। तो वो मेरी पहली गलती थी। अब आ, क्योंकि अब इसके लिए कोई एक्सक्यूज़ देना सही नहीं है, क्योंकि शायद मैं थोड़ा सा रिलैक्स हो गया था बीच में, इस वजह से ऐसा हो गया। तो एक तो पहली गलती ये थी। दूसरी गलती ये थी कि आपको सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी देते रहना चाहिए स्टार्टिंग में। लास्ट के लिए आप फुल लेंथ टेस्ट बचा लीजिए, लेकिन उससे पहले जब आप अपना कोर्स कंप्लीट कर रहे हैं, लाइक नोट्स वगैरह बना रहे हैं, तो उस टाइम पे सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी देते रहिए, वो इम्पोर्टेंट होता है काफ़ी। ये मुझे थोड़ी प्रॉब्लम खली थी, मुझे बा, बाद में रियलाइज़ हुआ ये चीज़। तो दूसरी प्रॉब्लम ये थी। तीसरी प्रॉब्लम ये है, लाइक वो पहले प्रॉब्लम से ही लिंक्ड है, क्योंकि मेरा कोर्स कंप्लीट ही हुआ था इतना लेट, तो मैं अपना फुल लेंथ टेस्ट जनवरी में जाके मैंने स्टार्ट किया। वो आपको पहले स्टार्ट कर देना है, लाइक सितंबर में ही स्टार्ट कर देंगे या अक्टूबर स्टार्टिंग में स्टार्ट कर देंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। आपके पास दो तीन महीने का टाइम होगा, उसमें आप आराम से अपना स्कोर इम्प्रूव कर सकते हैं। इनफैक्ट एटी फाइव नाइन्टी तक भी जा सकते हैं अगर आप सही तरीके से एनालिसिस और टेस्ट देंगे ऑनेस्टली तो फिर।
सो अल्टीमेटली मैं यही कहना चाहूँगा कि आप अपनी जो जर्नी है, जो आप प्रिपेयर कर रहे हैं GATE के लिए या ईएससी के लिए, तो उसको एंजॉय करिए। और एक चीज़ है, डिस्ट्रैक्शन से दूर रहिए, जैसे कि naveen सर हमेशा ही बोलते हैं, डिस्ट्रैक्शन से दूर रहिए और निगेटिव चीज़ों से दूर रहिए। लाइक आपको बहुत सारे लोग कहेंगे कि अरे पीएसयू में तो सीट ही कम है या फिर प्राइवेटाइज हो रहा है सब कुछ, तो वो आपको कहने वाले लोग बहुत मिल जाएंगे। आप उन सब के चक्कर में मत पड़िए, आप अच्छे से पढ़ाई करिए और पीएसयू की सीट लेके चले जाइए। वो लोग तो बोलते ही रहेंगे जो बोलना है हमको। तो all the best to you all and I hope आप सब अगले GATE में, अगले exam में अच्छा करेंगे। Thank you.